नमस्कार आप देख रहे हैं फिल्मी बीट ज्यस्मिन भसीन की एंट्री से पहले बहुत सारे ट्विस्ट करते नजर आ रहे हैं मेकर्स वेल पहला बड़ा ट्विस्ट ये है कि ज्यस्मिन भसीन एज़ा कंटेस्टिंट अंदर जाकर एंट्री कर सकती है जी हाँ नॉर्मल एंट्री उनकी करवाई जाएगी as a connection बनकर ही वो आ रहे हैं घर के अंदर लेकिन घर के अंदर जब वो जाएंगी तो वो as a contestant perform करने लग जाएंगी इन सब के अलावा makers ने एक और जटका दिया है और वो ये कि इस weekend के वार एजास खान की एंट्री नहीं होगी जी हाँ well जैसा कि आप जानते ही थे कि एजास और जैस्मिन साथ में एंट्री कर सकते थे लेकिन ऐसा नहीं है एजास खान अभी एंट्री नहीं करने वाले हैं तो यानि कि एजास के इंतिजार में बैटे फैंस को इस weekend पर जटका लग सकता है और सलमान खान ये शौक दे सकते हैं कि उनकी एंट्री अभी नहीं होगी और वो next week होगी उन्हें weekend के अवार का episode की shooting के दोरान देखा भी नहीं गया है और जिसके बाद कहा जा रहा है कि उनकी घर में वापसी नहीं हुई है यानि कि मेकर्स ने एजास की एंट्री के प्लान में बहुत सारे बदलाव की हैं वैसे आपको बता दें एजास की घर हाजरी में उनके गेम को आगे बढ़ाने के लिए मेकर्स ने देबोलीना को उनके proxy के अवतार में घर में बुलाया था जहां वो एजास के गेम को ध्यान में रखकर इसे आगे बढ़ा रही थी और इसी के साथ ही जैस्मिन को लेकर मेकर्स बहुत सारे प्लैन करते नजर आ रहे हैं जैस्मिन को लेकर मेकर्स भी बहुत excited हैं बिल्कुल उसी तरह जैसे फैंस हैं जिस तरह से ऐली गोनी हैं बिल्कुल वैसे ही मेकर्स भी excited हैं क्योंकि उन्हें पता है कि जैसे ही Big Boss के घर में Jasmine की entry होगी वैसे ही Big Boss की TRP काफी high हो जाएगी और इसमें कोई शक की बात भी नहीं है क्योंकि अगर content की बात करें तो यकीनां Jasmine ने तगड़ा content दिया है और Jasmine और Ellie ने तो कमाल ही कर दिया है बात करें अगर Rubina के game की तो अगर के बाद जहां एक तरफ एली काफी उदास नज़र आए तो वहीं पर फैंस भी बेहत परिशान दिखे अब ऐसे में जैस्पिन के लिए ये सारा प्लान कर रही है मेकर्स फिलाल आप सब क्या कहेंगे इस पर आपको में कॉमेंट करके जरूर बताएगा भी बहुत के लिए सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा